वालकम टू वीडियो आज के वीडियो में हम गुजरात बोर्ड का जो अपडेटेट से उनके बारे में बात करेंगे ठीक है तो सेलेबस के बारे में बात करने से पहले चैनल का थोड़ा समय इंट्रोडक्शन दे दू फिर से ठीक है मेरी चैनल पर मैं जैनरल 11-12 के वीडियो कोज अभे अप्लोड कर रहा हूँ ठीक है और मेरा टारगेट एक है कि 100 kmT कार यउनिट तो अगर आपको 100 incentiv पर यउनिट जो course है मेरा ठीक है अभी तो currently free of cost है और मेरा try रहेगा कि आगे जाके भी वो free of cost ही बना रहे ठीक है अगर मानों कि in case में charges रखूंगा तो एकदम nominal minimum charges होगा लेकिन वो कोई अभी मेरा target नहीं है ठीक है तो अभी वो free of cost चालू है और मेरा try वही रहेगा कि वो free of cost ही रहे ठीक है तो अगर वो आपको join करना है ठीक है तो उपर जो number given है उनके उपर आप अपना नाम ct का नाम खाली whatsapp कर दो तो मैं वो course की आपको link share करता रहूंगा ठीक है तो आप channel को like करो subscribe करो फिर आगे हम syllabus के बारे में बात करेंगे तो अभी phone के अंदर मेरे पा इलेक्ट्रिक फिल्ट की ठीक है तो इलेक्ट्रिक चार्ज एंड इलेक्ट्रिक फिल्ट से कौनसा कौनसा पॉर्शन डिलिटेड है तो जैसे आपको दिख रहे कि classification of material है ठीक है 1.3 charging by induction है फिल्ड यूट्वर्मली चार्ज स्परिकल शेल है और फिल्ड यूट्वर्मली चा अब बस से लेकिन आपको पता है ना मैंने दोनों आपको लेक्ट्र के अंदर कर वाया थे तो वह दोनों topic अपने डिलिटेड है और एक charging by induction ठीक है conduction conduction और friction करोगे आप ठीक है induction नहीं करोगे लेकिन conduction और friction भी उतना नहीं पूछा जाएगा ठीक है clear तो यह topic आपके डिलिटेड टापिक से ठीक है और example की मैं बाद करूँ तो देखो 1.1 वाला एक example था वह induction के basis पे था वह डिलिटेड है फिर 1.3 1.2 1.3 1.4 1.6 तो 1.12 यह अपने syllabus में added है ठीक है फिर 1.1 1.5 और 1.13 वाला जो numerical है textbook solved example वह डिलिटेड है और exercise की अगर मैं बात करूँ तो 1.12 1.11 अपने syllabus में है जबकि 1.13 से लेके 1.24 exercise के numerical भी अपने syllabus में है ठीक है डिलिटेड कौन से कौन से 1.12 1.25 तो 1.34 तो mostly आप देखोगे न कि हर एक unit के अंदर जो additional exercise है वो almost deleted है पूरी की पूरी एक दो unit को छोड़ के और में भी वो मतलब की ऐसे mistakes से रह गया यार रखा गया है वो मुझे पता नहीं चल रहा ठीक है क्योंकि बाकि सारे unit का deleted है इसलिए चलो कि first unit यहां पे खत्म कि second unit की बाद करें electric potential and capacitance तो अल्मोस्ट सारे theoretical topics आपको cover up करने है वहां पे electrostatic of conductor है वो deleted ठीक है और वेंदे graph अल्रेडी अपने syllabus से deleted था तो उसको यहां पर mention नहीं किया है आपकी बोड की deleted copy के अंदर ठीक है 2.10 अपने syllabus में है और exercise में 2.12, 2.11 अपने syllabus में है ठीक है तो 2.7 आपका वहां पर deleted होगा 2.12 से लेके 2.36 deleted है और 2.37 वहां पर mention नहीं किया होगा आपकी deleted copy के अंदर लेकिन मैंने उसको यहां पर deleted में डाल दिया है ठीक है ठीक है तुम्हें नहीं यहां पर deleted में डाल दिया है ठीक है दो दो यूनेट का यहां पर clear है आप लोगों को चलो थर्ड यूनेट की बाद करूं left-hand side अपना included portion है ठीक है राइट-hand side पर deleted portion है तो आपको दिख रहे है है वहाँ पर resistivity of various material वह जो टेबल वाला portion था ना वह डिलीटेड है series and parallel combination of cell deleted एए देखो important topic था वह भी यहां पर deleted ठीक है numerical आपको दीख रहे है कि कौन से numerical समय करने हैं ठीक है कौन से numerical सम नहीं करेंगे तो यहां पर आपको दीख रहे क्लियर है इतना हां कि ना चलो डिलीटेड नुमरिकल कौन से 3.162 3.24 कहां पर exercise के अंदर ठीक है chapter 4 की बात करें moving charge and magnetism देखों यहां पर थोड़ा मुझे आपसे शेर करना है कि साइक्लो ट्रोन का portion डिलीटेड है cyclotron का principle कौन से है पता है आपको चार्ज जब perpendicular magnetic field से perpendicular एंटर होगा तो r is equal to mv divided by qb अगर ए फार्मिला के basis पे numerical पूछे तो वो आपके समझ में आने चीए ठीक है और clear है इतना आ कि ना तो यहां पे वो numerical होंगे तो cyclotron का नाम होगा लेकिन फार्मिलाज यह वाली यूज होगी चार्ज एंटरिंग पर्पेंडिकलर टू दी मैगनेटिक फिल्ड तो नुमरिकल्स हमें करने है ठीक है cyclotron related नहीं है लेकिन उनके basic principle related वहाँ पे ठीक है तो डिलीटेड नुमरिकल्स कौन से कौन से 4.4 डिलीटेड है ठीक है और exercise के अंदर 4.1424.28 डिलीटेड है ठीक है फिर मैं 5th unit की बात करूँ आपसे magnetism matter इनके अंदर काफी सारा डिलीटेड portion है ठीक है तो बार मैगनेट ऐसे equivalent solenoid जो हमने derive किया था solenoid की axis पे magnetic field किसके बराबर होगा जैसे आपकी बार मैगनेट की axis पे magnetic field होता है अब सेम ठीक है तो वो डिलीटेड है फिल डाइपोल इन युनिफोर्म magnetic field तो यह जो डाइपोल इन युनिफोर्म magnetic field है वहाँ पे डाइपोल का torque है उनका temperate of oscillation है डाइपोल की एनरजी यह सारे topic डिलिटेड है ठीक है क्लियर वो पूरा पोर्शन डिलिटेड है क्लियर फिर देखो मैगनेटिक प्रापर्टीज ओफ माटीरियल तो मैगनेटिक प्रापर्टीज ओफ मतलब आपका डा मैगनेटिक material डिलीटेड है paramagnetic पूरा डिलीटेड है paramagnetic का जो क्यूरीज लो है वो भी आपका यहां पे डिलीटेड है ठीक है और ferromagnetic भी डिलीटेड है एंड आपकी जो hysteresis थी वो भी डिलीटेड है हाँ लेकिन याद रखना हुआ पे temporary magnet और permanent magnet वाला जो soft magnet से उनका यहां पे portion आपका added है ठीक है clear वहां में करना है numerical यहां पर आपको दिख रहें कौन से कौन से करने कौन से कौन से नहीं करने ठीक है तो 5.1 से 5.5 5.11 टेक्स्बुक्स और नुमरिकल डिलीटेड है 5.32 5.25 भी आपके डिलीटेड है फ्रम एक्ससाइज ठीक है और remaining नुमरिकल्स हमें करने हैं फिर 6 यूनिट की बात करें electromagnetic induction तो electromagnetic induction के अंदर faraday हेंट्री जो स्टार्टिंग के तीन एक्सपरिमेंट थे वह डिलीटेड है और AD current का portion डिलीटेड है उनके अलावा सारा portion हमें यहां पे करना है और numericals की बात करूं तो सारे textbook salt numericals हमें करने हैं यहां पे ठीक है और exercise के अंदर exercise के अंदर 6.1 से लेके 6.10 तक सारे numericals हमें खरने हैं ठीक है clear और डिलीटेड में कौन से कौन से 6.1 से लेके 6.17 तक आपके डिलीटेड है clear यह सवर नो फिर देखो second में बात करूं alternating current next seventh unit अपनी ठीक है तो उसके अंदर analytical solution LCR series circuit का वो डिलीटेड है ठीक है हाँ फिर एक power factor का last में portion है वो डिलीटेड है अभी अपना unit हुआ नहीं है तो जैसे ही हम वहाँ पर learn करेंगे तुम्हें आपको बता दूंगा ठीक है और numericals की बात करूं तो 7.1 से लेके 7.6 हमें करने टेक्सबुक से 7.8 के अंदर एंट बी वाला जो portion है वो हमें करना है ठीक है 7.10 7.11 हमें करने ठीक है फिर exercise के भी मैंने लिस्ट आउट करके रखे और डिलीटेड आपके वहाँ पे आपको दिख रहे है ठीक है तो वो सारे portion डिलीटेड है फिर बात करते इलेक्ट्रो मेगनेटिक वेवज वाले यूनिट की तो उनके अंदर displacement current का जो derivation है वो डिलीटेड है तो सीधी बात है उनसे रिलेटेड जो भी आपके डिलीटेड होंगे ठीक है तो आपको डिलीटेड पोर्शन नुमर्रीकल्स का भी दीख ह्रहा है ठीक है और कौन से को सनुमर्रीकल्स करने वह आपको दीख रहा है ओके चलो फिरंसत हिसको margin के लिए बाद करूँ तो रे आप्टिक्स में जो स्टार्टिंग का रिलेशन है आर इस इक्वल टू एफ ठीके फोर मिरर वो डिलीटेड पोर्शन ही यहां पर आपका ठीके मिरर एक्वेशन भी यहां पर डिलीटेड है ठीके दस पर्शन बाइप प्रीजम डिलीटेड है नैच्रल रिलेटेड तू सैनलाइट वो भी डिलीटेड है ठीके रेइंबो स्केटरिंग ऑफ लाइट तो वहां पर संक्यू रैडिश दिखेगा ठीके ऐसे तो यह सारे पोर्शन डिलीटेड है और सबसे बड़ा पोर्शन जो डिलीटेड है यह आप्टिकल इंस्ट्रूमेंट मतल जैसे आपको दीख रहा है टेक्स्बुक्स और एक्जाम्पल्स 9.1-9.9 हमें करने है ठीक है 9.1-9.10 & 9.15-9.25 भी हमें करने 9.10-9.11-9.12 टेक्स्बुक्स और एक्जाम्पल हमें नहीं करने 9.11-14-26-38 डिलीटेड है एतना चलो नेक्स्ट है वेव आप्टिक्स तो वेव स्टर्टिंग में जो प्रींसिपल है, होस्थ डिलिटेड है ठीक है इंपोर्टेंट पाट था impor अच्छा पाट था डिलीटेड ए ठीक है फिर resolving power of telescope and microscope ये दोनों डिलिटेड है फिर major portion एक डिलिटेड है polarization वहाँ पे आपकी मालूज लो होगी ब्रुस्टर लो होगी polarization by reflection polarization by scattering तो ये सारा portion डिलिटेड है major portion है 10th unit का ठीक है तो वो एक डिलिटेड है तो मैं अभी सिंपल सी बात बोलू ना तो एक फिफ्ट यूनिट के अंदर अच्छा आपको डिलिटेड पॉर्शन मिला और एक ये वाला ठीक है और आगे एक एक यूनिट पर मिलेगा वहां पर मैं आपको मेंशन करूंगा ठीक है एक एक्जाम्पल्स आपको दीख रहे हैं कौन से कौन से एक्जाम्पल आप करोगे ठीक है ज्यादा पूछा नहीं जाता था ठीक है क्लियर तो आपको अधर सब्जेक्ट फिजिक्स में पहले वैसे भी ज्यादा मेनद करनी पड़ती थी लेकिन यहां पर में ही पड़ेगी आपको फिजिक्स के अंदर ठीक है क्योंकि कम पॉर्शन डिलिटेड है फिर एक्टम्स की यहां पे स्क्रीम पे दिख रहे है ठीक है तो आपको कोई भी योनिट के अंदर अगर जब भी भी कोई भी टाम पे क्वेरी हो कि सर एक पॉर्शन डिलिटेड है कि नहीं है मैं कंफ्यूजन हो मुझे आप आंसर दो तो आप इसी वीडियो के कमेंट में आप बता देना तो तो वह पीडियेफ आप डाउनलोड करके अपने साथ रखना अपने दोस्तों के साथ शेयर करना क्यों कि जब भी बोर्ड की एक्जामिनेशन आएगे ना फिर आप दूनने निकल जाओगे कि सर कौन सा पॉर्शन डिलिटेड है कौन सा पॉर्शन डिलिटेड नहीं है वो म नेक्स्टे न्यूक्लिय το जैंकर फोर्शन डिलिटेड ए ठीक है आलफाडी के बीटा दीके गामा डीके डिलिटेड ए ठीक है फिर नुकलियर फुजन प्रसेस इन स्टार वो डेडिटेड है controlled thermonuclear fusion process भी यहाँ पर deleted है और numericals आपको यहाँ पर मैंने mention करके रखे ठीक है clear तो इनको आप एक बार अच्छे से ध्यान से एक बार और दूसरी शिन में यह रहेगी अपनी book निकालो और सारे deleted portion को ना red pen से cross कर दो आप read करोगे लेकिन exam related नहीं ठीक है learn करोगे लेकिन exam related नहीं ठीक है फिर last unit है अपनी semiconductor ठीक है तो वहाँ पर जो classification of material है ठीक है मैंने आपको starting में बुला था कि तीन बार हम classification study करेंगे एक first unit में था ठीक है फिर एक third unit में था और एक fourth unit में था ठीक है तो यहाँ पर energy gap के business पर था वो deleted है यहाँ पर ठीक है general diode आपका deleted है अब देखो यहाँ पर मैं और बता दू कि आपका जो transistor का portion है ठीक है transistor का जो portion है वह भी deleted है ठीक है तो आपको लगेगा कि सर यहाँ पर वह portion mention क्यों नहीं किया तो वह portion पहले already पहले यहां तक अपना updated syllabus था अगर आपको information अच्छी लगी हो चैनल को like करें ठीक है subscribe करें और अपने दोस्तों के साथ share करें ऐसी मेरे साथ connection में रहोगे तो जो भी update होगी वह तो मिलती रहेगी और मेंड चैनल का मोटो क्या है 11-12 फिजिक्स ठीक है तो वह तो साथ में चलते हैं लेगा है आपके अगे थैंक यू थैंक यू वरी मँश बफट देख